नमस्कार दोस्तों, study news में आपका स्वागत है। geography विद मैपिंग में आज हम लोग चैप्टर टू में physical region of india के बारे में बात करेंगे। भारत के भौतिक प्रदेश में आज हम लोग भारत के विशाल मैदान की चर्चा करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. भारत का विशाल मैदान उत्तर पर्वतीय प्रदेश और प्रायद्वीपीय पठार के बीच में सात दशमलव सात लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। आज जहाँ विशाल मैदान है वहाँ कभी विशाल गर्त हुआ करता था। आज से लगभग एक लाख वर्ष पूर्व क्वाटरनरी युग में सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र और इनकी सहायक नदियों द्वारा लाए गए मालवा के जमाव से विशाल मैदान का निर्माण हुआ है। इस मैदान को चार भागों में बांटा गया है, जिसमें भाभर का मैदान, तराई का मैदान, बांगड़ का मैदान और खादर का मैदान है। अब आप यहाँ पर इस चित्र में ध्यान से समझिए, हिमालय पर्वत के नीचे ये विशाल मैदान ग्रीन कलर में दिखाई देगा। फिर यहाँ पर देखिए ये हिमालय पर्वत है। इसके बाद हिमालय पर्वत जो शिवालिक श्रेणियाँ हैं उससे जस्ट नीचे जाते समय भाबर का, जहाँ पे कंकड़ीली मिट्टियाँ नजर आएंगी। इसके बाद तराई का, फिर बांगड़ का और लास्ट में जहाँ नदी घाटियाँ आपको मिलती हैं वो खादर का मैदान होती हैं। अब बात करते हैं भाबर के मैदान के बारे में। ये पथरीली मैदान जहाँ नदियाँ अपनी लुप्त अवस्था में दिखाई देती हैं। इस प्रकार के मैदान उत्तर पर्वतीय प्रदेशों में एवं उत्तर पर्वतीय प्रदेशों के अग्रभाग में पाई जाती हैं। इसके बाद है तराई का मैदान। इस प्रकार के मैदान शिवालिक श्रेणी के अग्रभाग में लगभग पंद्रह से तीस किलोमीटर की चौड़ाई में पाए जाते हैं। यहाँ भाबर की लुप्त नदियाँ फिर से दो तीन धाराओं में दिखाई देने लगती हैं। ये ऐसा कंकड़ीला मैदान है जहाँ जल जमाव के कारण मलेरिया, फाइलेरिया, टाइफाइड, मस्तिष्क ज्वर जैसी बीमारियाँ पाई जाती हैं। इस मिट्टी में चूना की अधिकता पाई जाती है, जिस कारण यहाँ गन्ने की खेती अच्छे से होती है। इस प्रकार के मैदान का विस्तार पीलीभीत, लखीमपुर, बहराइच, गोंडा, महाराजगंज, गोरखपुर जिलों में होने के साथ-साथ बिहार, पश्चिम बंगाल के उत्तरी भाग में भी पाया जाता है। इसके बाद है बांगड़ का मैदान। ये ऐसी उच्च भूभाग है जहाँ पर एक समय बाद नदी का जल नहीं पहुँच पाता है, उसे बांगड़ का मैदान कहते हैं। ये पुरानी मिट्टी का मैदान है जिसका विस्तार गंगा यमुना के मध्यवर्ती क्षेत्रों में पाया जाता है। इस चित्र में आप ध्यान से देख सकते हैं, ये गंगा है और यहाँ पे ये यमुना, ये पूरे क्षेत्र में पुरानी मिट्टी पाई जाती है।
मैदानी क्षेत्रों में आखिरी मैदान है खादर का मैदान। ये ऐसा मैदान है जहाँ पर हर साल बाढ़ का पानी आसानी से पहुँच जाता है। ये सबसे नवीन मैदान होता है जिसका विस्तार गंगा बेसिन में या फिर अन्य नदियों के बेसिन क्षेत्र में पाया जाता है, जो मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल राज्यों में, इसके अलावा असम की घाटी में पाया जाता है। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं Peninsular Plateau या डक्कन प्लेट के बारे में, जिसे प्रायद्वीपीय पठार भी कहा जाता है। यह विश्व के प्राचीनतम भूखंडों में से एक है और भारत का सबसे प्राचीन भूभाग है, जिसका विस्तार उत्तर में विंध्याचल श्रेणी से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक लगभग 16 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। इसका ढाल पश्चिम में से पूर्व की ओर है। इस पठार की चट्टानें अब अपना मूल रूप खो चुकी हैं। ये धात्विक खनिज और कोयला भंडार के लिए प्रसिद्ध है। इसमें कई उप पठार स्थित हैं। अब प्रायद्वीपीय पठार का ही सबसे बड़ा भाग डक्कन प्लेट है। डक्कन प्लेट या दक्कन का पठार भारत का सबसे बड़ा पठार है, जिसका विस्तार उत्तर में ताप्ती नदी से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक है। इसका निर्माण क्रिटेशियस काल में ज्वालामुखी के उद्गार से हुआ था। यहाँ लावा का प्रवाह पश्चिम से पूर्व की ओर सीढ़ीनुमा ढाल के रूप में हुआ है। इस सीढ़ीनुमा ढाल को ट्रैप कहा जाता है। इस पठार को डक्कन ट्रैप भी कहा जाता है। अब यह मुख्य रूप से महाराष्ट्र राज्य में दिखाई देता है, जो बेसाल्टिक चट्टानों से निर्मित पठार है। भारत में सर्वाधिक काली मिट्टियाँ इसी पठार में पाई जाती हैं। इस पठार में दो उप पठार स्थित हैं। ये दो उप पठार कर्नाटक का पठार और तेलंगाना का पठार है। इसके बारे में हम लोग इस वीडियो में बाद में चर्चा करेंगे। फिलहाल हम लोग जानते हैं मेघालय या शिलोंग के पठार के बारे में। यह मेघालय राज्य में फैला हुआ प्रायद्वीपीय पठार भाग है, जो मालदा गैप द्वारा प्रायद्वीपीय पठार से और डॉकी भ्रंश द्वारा बांग्लादेश के विशाल मैदान से अलग होता है। आप इस मैप में ध्यान से देख सकते हैं। इसी पठार में स्थित गारो खासी जैंतिया श्रेणी हिमालय का भाग है। इसी पहाड़ी में गारो खासी जैंतिया जनजातियां भी निवास करती हैं। गारो पहाड़ी पर स्थित नौकरेक चोटी, जहां जैवमंडल क्षेत्र आरक्षित किया गया है, जबकि खासी पहाड़ी पर विश्व का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान चेरापूंजी स्थित है।
अब बात करते हैं छोटे नागपुर के पठार के बारे में। इस मैप में आप यहाँ पर ध्यान से देख सकते हैं, ये है छोटा नागपुर का पठार। ये पूर्व में राजमहल पहाड़ी से लेकर पश्चिम में सोन नदी तक फैला हुआ है, जिसका विस्तार मुख्य रूप से झारखंड में है। इसके अलावा इसका विस्तार पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और बिहार राज्य में है। इस पठार में भारत का अंठानवे प्रतिशत कोयले का भंडार पाया जाता है। इसकी तुलना जर्मनी के रूर कोयला क्षेत्र से करते हुए इसे भारत का रूर क्षेत्र कहा जाता है और इस पठार में बहने वाली दामोदर नदी को भारत की राइन नदी कहा जाता है। इस पठार में लगभग सभी प्रकार के धात्विक खनिजों का भंडार पाया जाता है। इसे खनिजों का अजायब घर या भंडार गृह भी कहा जाता है। इस पठार में दो उप पठार स्थित हैं। एक है हजारीबाग का पठार। यह छोटा नागपुर के पठार के उत्तरी भाग में फैला हुआ है। इसी पठार में विश्व की सबसे बड़ी अभ्रक की खान कोडरमा स्थित है। इसके अलावा इस पठार में झारखंड की सबसे ऊँची चोटी पारसनाथ भी स्थित है। दूसरा नागपुर के पठार में ही रांची का पठार भी स्थित है, जो दक्षिण भाग में फैला हुआ है। इस पठार में जहाँ तहाँ लेटराइट प्रकार की मिट्टियाँ पाई जाती हैं, जो दूर से देखने पर धब्बे के रूप में दिखाई देती हैं। इसे पाट भूमि भी कहा जाता है। अब बात करते हैं बघेलखंड के पठार के बारे में। यह रिहंद नदी और केन नदी के मध्य में फैला हुआ पठार है, जिसका विस्तार मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में है। इसी पठार में बांधवगढ़ नेशनल पार्क स्थित है। यह अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, तो याद रखिएगा कि बांधवगढ़ नेशनल पार्क बघेलखंड के पठार में स्थित है। यह मध्य प्रदेश के उमरिया में है। अगला पठार है बुंदेलखंड का पठार। ये केन और बेतवा नदी के मध्य में उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में फैला हुआ पठार है, जो ग्रेनाइट, नीस और सिस्ट प्रकार के चट्टानों से बना हुआ है। यह धात्विक खनिजों के भंडार के लिए प्रसिद्ध है। इसी पठार में हीरे की खान पन्ना मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला है मालवा का पठार। यह मध्य प्रदेश के पश्चिमी भाग में बेतवा नदी से लेकर बूंदी पहाड़ी जो राजस्थान में है, यहाँ तक फैला हुआ है, जिसका निर्माण ज्वालामुखी के दरारी उद्गार के कारण लावा ठंडा होने से हुआ है। यह बेसाल्टिक चट्टानों से निर्मित पठार है। इन चट्टानों के टूटने फूटने, जिसे अपरदन की क्रिया भी कही जाती है, से काली मिट्टी का निर्माण हुआ है।
इस पठार में काली मिट्टी पाई जाती है और इस पठार का मुख्य फसल कपास और सोयाबीन है। मध्य प्रदेश का आधे से अधिक सोयाबीन का उत्पादन इसी पठार में किया जाता है, इसीलिए सोयाबीन को मालवा का सोना कहा जाता है। अब बात करते हैं दक्कन के पठार के दो खंडों के बारे में, जो एक है कर्नाटक का पठार। ये कर्नाटक राज्य में फैला हुआ पठार है जो धात्विक खनिजों के लिए प्रसिद्ध है। इसी पठार में लौह अयस्क की खान कुद्रेमुख और बाबा बुदन की पहाड़ी पर स्थित है। इसके अलावा इस पठार में सोने की खान कोलार स्थित है। दूसरा है तेलंगाना का पठार। यह आंध्र प्रदेश और तेलंगाना राज्य में फैला हुआ पठार है, जिसे कृष्णा नदी दो भागों में बांट देती है। उत्तरी भाग को तेलंगाना तथा दक्षिणी भाग को रायलसीमा कहा जाता है। तेलंगाना के पठार में ही भारत का जुड़वा नगर हैदराबाद और सिकंदराबाद स्थित है। और आखिरी पठार है दंडकारण्य का पठार। ये छत्तीसगढ़, उड़ीसा, महाराष्ट्र में फैला हुआ पठार है, जिसका सर्वाधिक विस्तार छत्तीसगढ़ में स्थित है। इस पठार में सर्वाधिक चावल की खेती की जाती है। तो ये थी भारत के पठारों के बारे में जानकारी। बात करते हैं दर्रों के बारे में। दर्रों को इंग्लिश में पासेस कहते हैं, जिसे मार्ग, पास, रास्ता भी कहा जाता है। पर्वतीय क्षेत्रों में प्रकृति द्वारा बनाए गए मार्ग, पास, रास्ते को दर्रा कहा जाता है। दर्रों के साथ ला शब्द का प्रयोग किया जाता है, जिसका अर्थ होता है पर्वतीय दर्रे। अब हम लोग स्टेट वाइज दर्रों के बारे में जानकारी लेंगे, जिसमें नाम से पहला है जम्मू कश्मीर और लद्दाख यूनियन टेरिटरी के दर्रों के बारे में। इसमें है कराकोरम दर्रा। कराकोरम दर्रा कराकोरम श्रेणी पर भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है। ये लद्दाख में स्थित है, जो भारत को चाइना से जोड़ता है। दूसरा दर्रा है अघिल दर्रा, जो कराकोरम श्रेणी पे ही है। ये भी लद्दाख केंद्र शासित राज्य में है, जो भारत को चाइना से जोड़ता है। इसके बाद है जोजिला दर्रा। ये जास्कर श्रेणी पे है। ये श्रीनगर को लेह से जोड़ता है। फिर है चांगला दर्रा, जो ग्रेट हिमालय पे है। ये लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है। फिर यहाँ पर ये है पीर पंजाल दर्रा। पीर पंजाल दर्रा जम्मू कश्मीर में स्थित है, जो कुलगांव को कोठी से जोड़ता है। और जम्मू कश्मीर का एक और दर्रा है बनिहाल दर्रा, ये भी पीर पंजाल श्रेणी में है, जो जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। बनिहाल दर्रे के बारे में मैं आपको एक फैक्ट बताता हूँ। इसी दर्रे में भारत की सबसे लंबी सड़क सुरंग जवाहर सुरंग है। अब बात करते हैं हिमाचल प्रदेश के दर्रों के बारे में।
इसमें पहला दर्रा है रोहतांग दर्रा, जो धौलाधर श्रेणी पे है। ये जम्मू कश्मीर को हिमाचल से जोड़ता है। दूसरा दर्रा है सिपकिला दर्रा, ये भी धौलाधर श्रेणी में है। ये हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है। सिपकिला दर्रे से होकर सतलज नदी भारत में प्रवेश करती है। फिर है बाड़ालाचला दर्रा, जो जास्कर श्रेणी पे है, ये मंडी को लेह से जोड़ता है। फिर बात करते हैं उत्तराखंड के दर्रों के बारे में। इसमें चार दर्रे ये इम्पोर्टेंट है जो एग्ज़ाम में अधिकतर पूछे जाते हैं। ये चारों ही कुमायूं रेंज में है, थांगला, माड़ा, नीति और लिपुलेख। ये चारों ही उत्तराखंड को मानसरोवर झील या तिब्बत से जोड़ते हैं। सिक्किम में दो दर्रे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एक है नाथुला दर्रा, जो डोगेक्या रेंज पे सिक्किम को तिब्बत से जोड़ता है। नाथुला दर्रे को रेशम मार्ग भी कहा जाता है। इसे 2006 में व्यापार के लिए फिर से खोला गया था। एक है जेलेपला दर्रा, ये भी डोगेक्या श्रेणी में है, ये भी भारत को तिब्बत से जोड़ता है। अरुणाचल प्रदेश के ये चार दर्रे बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जिसमें बुमला दर्रा ये ग्रेट हिमालय पे है, ये भी भारत को तिब्बत से जोड़ता है। दूसरा दर्रा है बोमडीला दर्रा, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये भी ग्रेट हिमालय पर स्थित है, जो अरुणाचल प्रदेश को असम से जोड़ता है। तीसरा है यांगयाप दर्रा, ये भी ग्रेट हिमालय पर स्थित है, जो भारत को तिब्बत से जोड़ता है। और लास्ट है दिफू दर्रा, जो पूर्वांचल हिमालय पर स्थित है, ये भारत को म्यांमार से जोड़ता है। याद रखिएगा, ये म्यांमार और भारत को आपस में जोड़ने वाला दर्रा दिफू दर्रा है। अब हम लोग बात करते हैं एकमात्र दर्रा जो राजस्थान में स्थित है, ये अधिकतर पूछ लिया जाता है। ये है गोरनार घाट पास या गोरनार घाट दर्रा, जो अरावली रेंज पे है। ये सिरोही को उदयपुर से जोड़ता है। वेस्टर्न घाट के महाराष्ट्र में दो दर्रे स्थित हैं, जो थाल घाट पास और भोर घाट दर्रा मौजूद है। थाल घाट दर्रा मुंबई को नासिक से जोड़ता है और भोर घाट दर्रा मुंबई को थाने से जोड़ता है। अब बात करते हैं आखिरी राज्य जहाँ पे दर्रे स्थित हैं, ये है केरला। ये दो दर्रे हैं पालघाट दर्रा और सिनकोटा दर्रा। पालघाट दर्रा नीलगिरी श्रेणी और अन्नामलाई श्रेणी के मध्य में स्थित है। ये कोच्चि को कोयम्बटूर से जोड़ता है, कह सकते हैं कि केरल को तमिलनाडु से जोड़ता है। दूसरा है सिनकोटा, ये इलायची या कार्डमम श्रेणी पे है, जो तिरुवनंतपुरम को मदुरई से जोड़ता है। तो ये थे भारत के इम्पोर्टेंट दर्रों के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.